हेलो, कैसे हो बच्चों? सो मैं Deependra Singh Naruka आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं बच्चों Unacademy के शानदार से प्लेटफॉर्म पर। और आज मैं आपके सामने एक बहुत धांसू सी चीज लेकर आया हूं, स्ट्रेटजी फॉर 2022 और 23। काफी दिनों से बच्चे लोग बोल रहे थे सर आप सिर्फ 2021 वालों पर ध्यान दे रहे हो, हमारे ऊपर ध्यान क्यों नहीं दे रहे? तो आपके ऊपर बहुत ध्यान है बच्चों, सिर्फ और सिर्फ अभी उनके पास थोड़ा टाइम कम है, 21 वाले जो अभी एग्जाम देने वाले हैं, इसीलिए उसके ऊपर ज्यादा फोकस है, ऑब्वियस बात है चीजों को लेकर। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके लिए हम लोगों को कुछ सोचा नहीं है, आपके लिए बच्चों हम लोगों ने बहुत शानदार शानदार चीजें सोची हुई है। सो, आज मैं आपके सामने एक बहुत तगड़ा स्ट्रेटजी लेकर आया हूं बच्चों, और साथ में मैं आपके लिए बहुत अच्छा एक कोर्स भी लेके आऊंगा 22 और 23 वालों के लिए, ओके। और वो कोर्स भी यूट्यूब पर ही होगा। गेटिंग माय पॉइंट बच्चों? सो आगे बढ़ते हैं फटाफट से। सबसे पहले मेरे बारे में जान लीजिए बच्चों, I am Deependra Singh Naruka. Kota के अंदर मैंने 10 साल तक पढ़ाया है, ठीक है। तो जो भी मैं आपको बातें बताऊंगा बच्चों बहुत ज़्यादा ही बढ़िया चीज़ें होंगी और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होंगी आपकी neet preparation के लिए, ओके। सो आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे देखिए, सिंपल सी बात है, welcome my awesome students. So आप हमारे लिए ऑसम हो, है ना, आप हमारे लिए ऑसम हो, इसीलिए यहाँ पे ऐसे लिखा है let's work together, do our best to learn as much as we can, okay. So basically simple सी बात सिर्फ इतनी सी है बच्चों, कोटेशन है, पढ़ लेना आप लोग बैठ के। आपको रेस्पेक्ट के साथ में हम लोग और आप लोग हम मिलके रेस्पेक्ट के साथ में यहाँ पे पढ़ाई करेंगे और जितना बढ़िया हो सके अपनी तरफ से उतना बढ़िया देने का प्रयास करेंगे, उतना ज़्यादा बढ़िया आप लोग भी गेन करने का प्रयास करना, ओके बच्चों। फटाफट से आगे बढ़ते हैं बच्चों, जल्दी से आगे हम लोगों ने बात करी, देखो बच्चों neet 2022, 23, 24, 25, 26, 27, जितना भी neet का एग्जाम होगा उस समय neet का होगा ये कुछ और नाम से होगा, जो भी होता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बच्चे उसके अंदर सब्जेक्ट अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। दो चीजें होती है बच्चों यहाँ पे हमारे सामने, एक होता है सब्जेक्ट अंडरस्टैंडिंग, एक होता है subject balancing. Understanding and balancing. Balancing का बहुत ज्यादा रोल है आपकी प्रिपरेशन में। अगर आपने बच्चों सब्जेक्ट बैलेंस नहीं करे, लेट सपोज कि आपके तीन सब्जेक्ट आ रहे हैं पी सी बी, आपने पी आपका बहुत शानदार है, physics आपने बहुत तगड़ा कर दिया, केमिस्ट्री आपका एवरेज से अबो है, ठीक है, बायो आपका बेकार है, तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आपका पी सी बी सब पर डबल टिक लगे होने चाहिए, ओके बच्चों, तभी आपका सब्जेक्ट आपका सिलेक्शन होगा।
ऐसा नहीं कि सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट बराबर अच्छे हैं बाकी बेकार है। जैसे बायो बहुत अच्छा है, केमिस्ट्री बहुत अच्छा है, physics बेकार है, सिलेक्शन अटक जाएगा बच्चे, और हो भी गया तो रैंक अटक जाएगी, ध्यान रखना। ओके, तो subject balancing is very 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 important. Are you getting my point? So बच्चों सब्जेक्ट बैलेंसिंग आपको रखनी, रखनी चाहिए, सब्जेक्ट बैलेंसिंग आपको बना के रखनी पड़ेगी। मतलब अगर मैं 12 घंटे पढ़ सकता हूं ना, 12 आवर्स अगर मैं पढ़ रहा हूं ना, तो कम से कम मुझे ये बात का ध्यान रखना चाहिए कि मैं मार्क्स के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, और उसके अलावा आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है कौन सा वीक है उसके अनुसार भी आप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हो। बाकी अगर आपको मुझसे इस रिगार्डिंग मुझसे कुछ डिस्कशन करना हो तो उसके बारे में भी अपना आगे बात करेंगे। ओके बच्चों, तो आप मुझसे भी डिस्कस करके अपना बना सकते हो कि सब मैं कितने सब्जेक्ट, कितना टाइम कौन से सब्जेक्ट में दूं मेरी कंडीशंस के अकॉर्डिंग। ओके बच्चों, सो आगे बढ़ते हैं फटाफट से। नेक्स्ट हम लोग यहाँ बात करते हैं। हेलो या सो अब बात आती है बच्चों की, जैसे मैं physics एजुकेटर हूँ तो मैं आपको physics पढ़ाऊंगा, बाकी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के ऊपर बात करने के लिए तो मैं नहीं बोलूंगा आपको, लेकिन मैं आपके सामने physics के बारे में जरूर बात करूंगा। तो physics being a physics educator बच्चों, मैं आपको NEET एग्जामिनेशन में उसकी इंपॉर्टेंस समझाता हूं। ऐसे तो हर सब्जेक्ट की एक इंपॉर्टेंस होती है, लेकिन समझना बच्चों, ये सब्जेक्ट बच्चे इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को सब्जेक्ट को थोड़ा टफ मानते हैं, और जो सब्जेक्ट बच्चों को थोड़ा भी टफ लगता है ना, वो सब्जेक्ट बेसिकली ये समझ लीजिए कि आपके लिए रैंक डिटरमाइनिंग सब्जेक्ट है। कौन सा सब्जेक्ट है? रैंक डिटरमाइनिंग सब्जेक्ट है। उससे आपकी रैंक डिसाइड होगी कि आप कौन सी रैंक, आपको कितनी रैंक मिलने वाली है। मतलब आपको अगर अच्छी रैंक चाहिए, आपको बायोलॉजी है ना सिलेक्शन करवा देगा, आपको अच्छी रैंक चाहिए आपको physics को पकड़ना पड़ेगा बहुत अच्छे से। क्यों बच्चों, देखो समझना, मान लीजिए दो बच्चा है, एक ए है एक बी है। ए के मार्क्स आ, आ गए बायो में 300, केमिस्ट्री में लेट सपोज की 150 और physics में आ गए इसके हंड्रेड, ठीक है। सो इसके कितने मार्क्स आ गए? इट इज ऑलमोस्ट 550। एक काम करते हैं, थोड़ा बढ़ा देते हैं इसको भी। तो ऐसा मान लीजिए कि बायो में इसके आ गए तीन सौ तीस कर देते हैं इसको, एक काम करते हैं वन सेकेंड, थ्री थर्टी, ठीक है। केमिस्ट्री में आ गए इसके वन फिफ्टी, ओके। सो कितना हो गया ये? ये हो गया हमारा फोर एट्टी, वन सेकेंड। और physics में बच्चों मान लीजिए उसके वन ट्वेंटी आ गए, तो ये पी, ये सी और ये बी, ये इसके एक बच्चे के मार्क्स है। दूसरा जो बच्चा है उसके मार्क्स भी बायो में 330 आ गए, ठीक है। क्यों? क्योंकि मेडिकल का बच्चा ऑब्वियस बात है, बायो जनरली बच्चों की स्ट्रांग होती है, ठीक है, जनरली बोल रहा हूं मैं, हर केस में नहीं बोल रहा हूं। उसके बाद बच्चे 150 मार्क्स लेट सपोज की केमिस्ट्री में आ गए, ठीक ठाक केमिस्ट्री भी सबकी होती है तो ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। अब बात आती है physics की। क्यों हर कोई physics में अच्छे मार्क्स नहीं लेके आ पाता? इसके तो 120 आ गए, पर हो सकता है इसको इसके 70 ही आ, आते हो। तो आप देख सकते हो बच्चों कितना गजब का डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि भैया बायो में एक 330 आ गए तो physics में नहीं लाएगा तो काम चल जाएगा, नहीं, बायो में 330 एक बहुत अच्छे मार्क्स है, फिर भी उसको physics में अच्छा स्कोर करना पड़ा, तब जाके उसके बहुत ज्यादा बढ़िया टोटल मार्क्स आएंगे। ओके बच्चों, सो आगे बढ़ते हैं फटाफट से। तो यहां समझना बच्चों की physics की एक अच्छी इंपॉर्टेंस है और उस इंपॉर्टेंस के लिए ही हम लोगों को इस सब्जेक्ट को बहुत बढ़िया से पढ़ना है। आप घबराओ मत, मैं आपके साथ हूं। ओके, Deependra सिंह Naruka sir आपके साथ हैं, गेटिंग माय पॉइंट बच्चों। और मैं आपको बहुत कुछ सिखा दूंगा यहाँ पे, physics से आपका एकदम डर भगा दूंगा, उसकी आप टेंशन मत लीजिए बिल्कुल भी। गेटिंग माय पॉइंट बच्चों। सो आगे बढ़ते हैं फटाफट से, बात करते हैं हम लोग आर मेन स्ट्रक्चर। बच्चों अब अगर मैं आपके साथ हूं तो पढ़ाऊंगा भी सी, पढ़ाऊंगा तो मैं आपको क्या-क्या प्रोवाइड करूंगा उसके बारे में बात करते हैं। तो बच्चों मैं आपको क्या-क्या चीजें प्रोवाइड करूंगा। पहली बात है लेक्चर्स। ऑब्वियस बात है, किसी भी पर्टिकुलर एकेडमिक सेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है लेक्चर्स। तो बच्चों मैं, अ, कोटा में पढ़ा चुका हूं, कोटा का एक्सपीरियंस है, तो उसी एक्सपीरियंस का एक निचोड़ मैं आपके सामने यहाँ पे रखा करूंगा लेक्चर्स के बारे में, लेक्चर्स के अंदर। ओके, सो लेक्चर्स में आपको बहुत कुछ बढ़िया बढ़िया चीजें मिलेंगी और वैसी ही चीजें मिलेंगी जैसी एग्जैक्टली हम लोग कोटा के अंदर क्लासरूम में कराते हैं। ओके बच्चों, अब बात करते हैं सेकंड। सेकंड बात है quizzes and test for self assessment, for your assessment. ठीक है, थोड़ा बहुत कंपिटिटिव बिहेवियर भी आपको वहां पे दिखाई देगा, तो इसलिए क्विज और टेस्ट बहुत जरूरी होते हैं। अगर हम सिर्फ यूट्यूब पे पढ़ेंगे बच्चों तो भी आपको प्रॉपर लेक्चर मिलेंगे, तो भी आपको प्रॉपर, अ, क्विज एंड टेस्ट मिलेंगे, और सबसे बड़ी बात तो भी आपको असाइनमेंट्स एंड डाउट्स की फैसिलिटी मिल जाएगी। डाउट में थोड़ी सी प्रॉब्लम सिर्फ इतनी सी रहती है यूट्यूब पर कि आपके जो भी डाउट होते हैं हम लाइव के अंदर चैट बॉक्स में ही करा सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन है बच्चों डाउट का, अगर आप हमारे साथ में सिर्फ यूट्यूब पे जुड़े हुए हो, मतलब यूट्यूब पे इन द सेंस कि आप फ्री कोर्स में जुड़े हुए हो, तो आपके पास डाउट लेने का एक और तरीका यह है बच्चों कि आप Unacademy ऐप पर मुझे जाके फॉलो कर सकते हो, Naruka sir.
ओके, जब आप मुझे वहां फॉलो करोगे बच्चे, जब आप मुझे वहां पे फॉलो करोगे तो आप मुझे वहां पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो Unacademy ऐप पर, तो वहां आप मुझसे डाउट पूछ सकते हो। ओके, तो एक तरीका ये हो गया। तो अगर आप फ्री कोर्स लेते हो बच्चों हमारे, तो फ्री कोर्स में आप जैसे lectures, quiz and test, assignments and doubt, ये तीन चीजें आप यहाँ पे मुझसे सीखोगे और इन तीनों का जो टोटल मिला के जो आपके पास में समअप होगा उससे आपका NEET का एग्जामिनेशन आप फोड़ दोगे एकदम ढंग से। गेटिंग माय पॉइंट बच्चों, फोड़ दोगे एग्जामिनेशन को आप। ओके, सो आगे बात करते हैं बच्चों हम लोग फटाफट से। ये तीन पॉइंट्स हो गए हमारे सामने। अब ये तीनों पॉइंट्स आपको हमारे प्लस प्लेटफॉर्म पर भी मिल सकते हैं या आइकॉनिक वाले प्लेटफॉर्म पे भी मिल सकते हैं। उसके लिए भी आपको क्या करना होता है बच्चों, अगर आप चाहते हो आपको यूट्यूब पे नहीं पढ़ना, आपको पर्सनलाइज लर्निंग चाहिए, आपको पर्सनल अटेंशन चाहिए, तो उस केस में बच्चों आप क्या कर सकते हो, हमारे प्लस कोर्स को आके भी ज्वाइन कर सकते हो। प्लस कोर्स में आपको NARUKA10 वहां पे कोड यूज करना है, जिसमें आपको कुछ डिस्काउंट में मिल जाएगा। उसमें कुछ ऑफर्स वगैरह भी जो मैं आपको आगे बताऊंगा। फटाफट से पहले अपन आगे बात करते हैं। सो बच्चों, एक बहुत सी प्यारी सी बात है बेंजामिन फ्रैंकलिन ने कही थी, tell me and I forget, तो मुझे बताओगे मैं भूल जाऊंगा, teach me I may remember, involve me I learn. Okay, involve me I learn. तो मैं चाहता हूं कि तुम इन्वॉल्व हो ताकि तुम्हें याद रहे चीजें। Are you getting my point बच्चे? Are you getting my point? So may we have fun and productive learning with Naruka sir. Getting my po-, uh, point बच्चों? So welcome to physics by Naruka sir. So बच्चों, it's easy, it's not that tough, it's really easy. कोई चीज अगर समझ में आ जाती है ना तो इजी लगती है। गेटिंग माय पॉइंट? कोई चीज समझ में आ जाती है तो वो इजी लगती है। समझ रहे हो मेरी बात बच्चों? अगर तुम लोगों को जैसे मान लीजिए तुमको एक ऐसी लैंग्वेज में, जैसे चाइनीज में बोले कि भाई तू physics सीख, तो तुझे नहीं समझ में आएगी। physics क्या, सिंपल भाषा भी समझ में नहीं, सिंपल चीज भी समझ में नहीं आएगी, छोटी स्टोरी लिखी हुई है वो भी समझ में नहीं आएगी। क्यों समझ में नहीं आएगी? तो हम लोगों को फिर वो चीज क्या लगेगी, मतलब ऑब्वियस बात है लैंग्वेज समझ में नहीं आएगी तो हम लोगों को चीज टफ लगेगी। लेकिन सेम अगर तुमको कोई, अ, बिल्कुल तुम्हारे देसी भाषा में, बिल्कुल तुम्हारी एकदम, अ, खुद की जो अंदर की भाषा होती है हमारी खुद की लैंग्वेज में, अगर तुम्हें अपनी देसी भाषा में अगर कोई समझा दे तो चाहे वो physics ही क्यों ना हो, वो भी तुमको इजी ही लगेगी। ओके, सो बात करते हैं बच्चों। हाँ जी, तो मैं बता रहा था आपको बच्चों कि अभी हम लोग अगर चाहो आप जो भी मैंने आपको तीन चार चीजें बताई, अगर आपको यूट्यूब पर नहीं पढ़ना, यूट्यूब पर तो है ही सही, आप फ्री में सब कुछ पढ़ सकते हो यूट्यूब पर और स्पेशल क्लास के मिक्सअप में आप सब कुछ कर सकते हो, ठीक है। फ्री में तो सब कुछ अवेलेबल ही है। फिर भी अगर बाई चांस आपको लगता है कि नहीं सर मुझे पर्सनलाइज अटेंशन चाहिए, मुझे पर्सनली पढ़ना है, तो आप हमारा 22 और 23 वाला बैचेस ज्वाइन कर सकते हो बच्चों। आपको डायरेक्टली बैच ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, आपको सीधा Subscription लेना है। उसके बाद आप किसी भी टीचर के किसी भी बैच में जाके कभी भी पढ़ सकते हो। सो बच्चों Subscription लेने के लिए आपको ये कोड अप्लाई करना है NARUKA10, ओके। और जैसे ही इस कोड को आप अप्लाई करोगे आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में मेरा एक पर्सनल अटेंशन भी मिलेगा। ओके बच्चे, डीपीपीज और असाइनमेंट्स तो मैं आपको वैसे भी प्रोवाइड करूंगा, लेकिन एक पर्सनल अटेंशन आपको यहाँ से मिलेगा। सो बच्चों यहाँ एक खास बात है कि 3 महीने पे 1 महीने का फ्री दे रहे हैं अभी Unacademy, 12 पे 2 का दे रहे हैं, 24 पे 23 का फ्री दे रहे हैं, 3 महीने का फ्री दे रहे हैं। तो बच्चे बहुत बड़ी एक अच्छी हमारे पास ऑफर चल रही है यहाँ पे, सो आप इसको फटाफट से ग्रैब कर सकते हो। लेकिन फिर भी आपको इस पर नहीं पढ़ना और सिर्फ, अ, सिंपली यूट्यूब पे पढ़ना है तो हम आपके साथ में यूट्यूब पर है। ओके बच्चा, so feel free to get in touch any time. आप मेरी इस प्रोफाइल पे जाके मुझे कभी भी जाके हाय हेलो कर सकते हो बच्चों। Unacademy की मेरी प्रोफाइल है Naruka sir के नाम पर। ओके बच्चों, सो ये हो गई पूरी की पूरी आज की बात। सो बच्चों अब हम लोग मिलेंगे हमारे कोर्स के अंदर और मैं वेट करूंगा आप लोगों का, और बहुत जल्दी मैं आपको यूट्यूब पर भी एक शानदार कोर्स स्टार्ट कर दूंगा 22 और 23 के सभी बच्चों के लिए। सो बच्चों रेडी रहिए, जुड़े रहिए और सीखते रहिए। Let's crack it, happy learning, thank you so much.